दोस्तों एक बार फिर से आप सबीका स्वागत हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आज वाले इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टैलिग्राम से डूडी प्रोब्लम के सॉल्यूशन पर गाईज अगर आप टैलिग्राम यूजर है टैलिग्राम पर आपने अपने चैनल बना रखा है या कोई ग्रूप क्रियेट कर रखा है तो गाईज जैसी आप अपने टैलिग्राम को ओपन करते हैं अगर आपको यहाँ पर लगतार कनेक्टिंग वाला एर्र शो होता है जैसे पर मैं आपको कुछ steps बताने वाला हूँ जिनको अगर आप follow करते हैं तो 101% जो आपकी problem है इसका solution होने वाला है यहां पर दोस्तों मैं आपको live करके दिखाने वाला हूँ आप ओपर देख भी सकते हैं लगातार connecting show हो रहा है यहां से दोस्तों मैं background में आने के बाद इसको close कर देता हूँ और उसके बाद मैं telegram को again ओपर अगर के दिखाता हूँ तो हमारे telegram के अंदर यही problem face हो रही है उपर हम आपको दिखा देता हूँ जो हमारा internet वाइफाई है वो भी connect हो रख है और उसकी भी speed अच्छे से आ रही है लेकिन guys यह problem से बनी हुई है तो guys इसको किस तरह से आपको solve करना है तो यह मैं आपको बता देता हूँ लेकिन वीडियो में आगे पर देंगे पहले दोस्तों आप से छोटी सी गुजारी से अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो please bell icon को press करके हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि आने वाले वीडियो के notification आपको time रहते हैं मिलते रहे इसके साथ ही गाई जिस वीडियो को लाइक कर देजिए तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ आपको सबसे पहले step के अंदर एक बार अपने internet connection को जाच लेना है वैसे तो दोस्तों मैंने आपको पहले दि लिखने को मिलता है यहां पर दोस्तों आपको एक बार इसको क्लिक कर देना है और कुछ seconds के बाद आपको अगेन इस पर टाइप करना है जिसके बाद गाई यह डिसेबल हो जाएक और आपके network एक बार जाने के बाद दुबारा से आ जाएंगे और आपके internet speed के अंदर किसी प्रकार का कोई issue होगा तो वो यहां से automatically fix हो जाएगा और आपके इस problem का solution हो जाता है तो गई आपको अपने telegram application को open करके check कर लेना है कि problem solve होती है या नहीं अगर फिल भी problem same editage बनी हुई है तब आपको next step की और बढ़ना है और next step के अंदर दोस्तों अब आपको एक बार mobile network वाल option देखेगा आपको इस पर क्लिक करना है जो भी आपको इसको ओपन करना है और नीची तब स्क्रोल कर देना है यहां पर आपको एपस वाल ओप्शन दिखेगा आपको इस पर क्लिक कर देना है फिर आपको manage apps पर tap करना है तो इस तरह का interface जैसे ही आपके सामने आएग आपको उपर search बार दिखेगा आपको इस पर क्लिक करना है और यहां पर आपको टेलिग्राम सर्च कर देना है टेलिग्राम वाली application आपके सामने आती है तो आपको इसको open कर लेना है कुछ इस तरह का एक नया पेज निकल कर आपके सामने आ जाएगा आपको नीचे एक option दि कर देने के बाद दोस्तों आपको इहां से बैक आना होगा और यहां पर आपको एक और option ढूंड लेना है data usage आपको इस पर क्लिक करना है और यहां पर दोस्तों आपको यह चेक करना है कि यह तीन option है mobile data, wifi, background data अगर यह disable हो रखे है तो इन तीनों को enable कर लेना है फिर आपको यहां से बैक आ जाने के बाद आपको एक और option दिखेगा यहां पर battery saver आपको इस पर क्लिक करना है अगर यहां से restrict हो रख है तो आपको no restriction पर इसको select करना है फिर आपको यहां से बिलकुल बैक आ जाना है अब आपको अपने play store को open कर लेना है उपर आपको search बार दिखेगा यहां पर आपको search करना है telegram देखिए दोस्तों जिस तरह से मुझे यहां पर update देखने को मिल गई है तो मैं यहां से अपने telegram को update कर लूँगा यहां से update कर लेने के बाद गाई जो हमारी problem है वो 100% solo हो जाती है उसके बाद एक बार हमें अपने phone को restart कर देना है और उसको अपने telegram को open करते है तो आप यहां उपर देख सकते हैं हमें किसी प्रकार से कोई भी connecting वाला issue शो नहीं हो रहा है तो इस तरह से जो हमारी problem इसका solution हो जाता है अगर कोई बंदा फिर भी एकाद कोई बच जाता है तो गईज उसको अपने telegram को यहां से uninstall करना होगा दुबा आपके साथ share कर दी है आपकी problem का solution यहां से हो जाएगा तो गई आज वाली इस वीडियो के अंदर मेर को आपको जाश्ट इतना ही बताना था अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई यह हमारी वीडियो की help शाब की problem का solution होता है तो उमीद करूँगा आप हमारे चैनल क को subscribe कर के जाएंगे और इस वीडियो को like कर देंगे तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में तब तक के लिए bye bye friends love you all take care